कई वर्षों तक, लगभग 50 वर्ष तक इस क्षेत्र में एक तरीके से युद्ध की स्थिति निर्मित नहीं हो पाई, यद्यपि तनाव बना रहा। और परिणाम यह हुआ कि 1145 आते आते, यानी लगभग 45 वर्षों बाद, पोप ने द्वितीय धर्म युद्ध की योजना बनाई और घोषणा कर दी। 1144 में एडेसा पर तुर्की ने अधिकार किया। एडेसा आप देखिए कहाँ पर है नक्शे में, तुर्की के थोड़ा दूर। इस पर उसने अधिकार किया एडेसा पर। और ये नाम आपको याद रखना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि एडेसा का जिक्र आगे फिर आपको आएगा और वह भी इन दोनों के बीच एक तरीके से द्वंद्व का कारण बनता है। तो एडेसा को पर अधिकार 1144 में। अब इसके बाद 1144 में कौन सी सेना जाती है, ये युद्ध किस सेना के मातहत होता है? जैसे पूर्व की लड़ाई फ्रांस और इटली की फौज ने मिलकर लड़ी, इस बार की लड़ाई जर्मनी और फ्रांस की फौज ने मिलकर लड़ी। जर्मनी और फ्रांस की फौज ने अब दक्षिण सीरिया पर कब्जा किया, जहां दमिश्क आता है। सीरिया की राजधानी दमिश्क दक्षिण के क्षेत्र में। तो अब दमिश्क जो बहुत वर्षों तक मुस्लिम साम्राज्य का हिस्सा था, अब वह बाइजेंटाइन में चला जाता है। इस चित्र में सीरिया में जो स्थित धर्म योद्धाओं का एक दुर्ग का दृश्य दिया हुआ है। सीरिया, दमिश्क, जो बिल्कुल प्रारंभ में इस्लाम धर्म में परिवर्तित हो चुका था, जहां का धर्म, वो उन लोगों का एक दुर्ग है, एक तरीके का विशाल किला, सुरक्षा कवच का बना हुआ, सुरक्षा कवच की तरह। और इसका निर्माण भी धर्मयुद्ध के दौरान ही हुआ था, जिसका हमने जिक्र किया है तीनों चारों धर्मयुद्ध का। तो इसी दौरान अपने को सुरक्षित रखने के लिए, मजबूत रखने के लिए गढ़ के रूप में इसको बनाया गया था। अरब नियंत्रित जितने क्षेत्र थे उन पर आक्रमण करने के लिए ये एक बहुत महत्वपूर्ण आधार हुआ करता था। इसकी मीनारें और जलवाही सेतु, पानी को बहाने का, पानी को एक स्थान से दूसरे स्थान ले जाने की जो व्यवस्था थी, उसका निर्माण बेबार नामक मामलुक सुल्तान ने 1217 में कराया था। यानी भारत में सल्तनत प्रारंभ होने के पहले ही अरब में या सीरिया में हम कहेंगे विशेष रूप से ऐसी मीनारें और जलवाही सेतु का निर्माण हो चुका था। और इसके जो प्रारंभिक जो सूत्रों से मालूम होता है कि बेबार नाम के मामलुक सुल्तान ने इसका निर्माण 1217 में कराया।
लेकिन फिर भी क्या हुआ कि ये लोग अंततः पराजित हुए, हार गए और दमिश्क और ये जो क्षेत्र है, दमिश्क पर अधिकार कर लिया, लेकिन उसके बाद भी वापस उन्हें लौटाना पड़ गया। एक तरीके से उन्हें वापस जाना पड़ा और ये जो युद्ध की जो स्थिति बनी, वो जिसे हम अंग्रेजी में कहते हैं स्टेलमेट, यथास्थिति बनी रही और एक तरीके से स्थितियाँ थोड़ी बदलने लगी। बदलने का कारण क्या था कि जो युद्ध के लिए जो दोष था, धर्म धर्म के नाम से जो दोष, जोश था दस सौ पंचानवे में या दस सौ बयानवे तिरानवे में, वो जोश थोड़ा कम पड़ गया था। साथ ही जो ईसाई धर्म के जो धर्म गुरु लोग थे, ईसाई धर्म के जो प्रचारक लोग थे, ये लोग भी एक तरीके से विलासिता का जीवन जीने लगे थे, आरामप्रद जीवन जीने लगे थे। आप देखेंगे हर धर्म में एक वह स्टेज आता है, एक वह चरण आता है जब धर्म गुरु लोग ही विलासिता आदि में लिप्त हो जाते हैं और वहाँ से धर्म का पतन प्रारंभ होता है। यही बात यहाँ पर हुई कि दूसरी लड़ाई में इनकी पराजय हुई और उसके जो कारणों पर ज़्यादा जाया जाए तो ये था कि उनकी गर्मजोशी धर्म के नाम पर ईसाई जनता की गर्मजोशी ख़त्म हो गई थी और साथ में ये लोग, साथ ही साथ ये लोग एक तरीके से विलासिता का जीवन जीने लगे थे। यहाँ पर एक चीज़ आपको याद रखनी होगी जो आपके सिलेबस में विशेष रूप से जिसका जिक्र नहीं है, लेकिन अत्यधिक महत्वपूर्ण इस दृष्टि से है कि जहाँ हम एक ओर देखते हैं कि मुस्लिम एम्पायर का पतन हो रहा था, तो दूसरी ओर यह भी हमको याद रखना होगा कि समाज जो है, समाज धीरे धीरे एकीकृत हो रहा था, मुस्लिम समाज। ये एक अलग ढंग का परिवर्तन था। पुनः मैं दोहरा दूँ, एक और जहाँ मुस्लिम धर्म का पतन हम देख रहे थे, विभिन्न भागों में बट रहा था, विभिन्न वंशों में इसका पतन हो रहा था, लेकिन समाज में एकजुटता दिनों दिन बढ़ती जा रही थी। ये सामाजिक एकजुटता ने ही इस्लाम धर्म को सतत रूप से बढ़ाने में मदद की। यद्यपि ये सब एम्पायर्स टूटते गए, सुल्तान खत्म होते गए, वंश बदलते गए, लेकिन सामाजिक प्रगति, सांस्कृतिक प्रगति इस्लाम धर्म की सतत रूप से होती रही। इस पर भी हम आगे पुनः चर्चा करेंगे। दस सौ पंचानबे, उसके बाद 1145 दूसरा धर्मयुद्ध। पहले धर्मयुद्ध का परिणाम कि जेरूसलम इनके हाथ में आ गया और दूसरे धर्मयुद्ध का परिणाम कि जेरूसलम बाइजेंटाइन या ईसाई सभ्यता को वापस नहीं मिला। यद्यपि वे लोग कुछ क्षेत्र तो जीत चुके थे, पर उन्हें हार के जाना पड़ा। हम बढ़ते हैं कि तीसरे धर्म युद्ध के कारण पर, और दूसरे और तीसरे धर्म युद्ध के बीच में एक बड़े काल का अंतर है, लगभग कहना चाहिए करीब 40 वर्ष का। बात यह है कि इस समय जैसा मैंने बताया कि ईसाइयों में धर्म के नाम से जो जोश हुआ करता था वो थोड़ा कम पड़ गया था। शायद वे लोग सतत रूप से लड़ाई से त्रस्त हो चुके थे और एक तरीके से शांति चाहते थे। और दूसरा कारण भी था कि जो इनके धार्मिक गुरु थे, जो पादरी वगैरह थे, वे लोग स्वयं विलासिता का एक आराम का जीवन जीने लगे थे। लेकिन इसके बाद भी एक अन्य घटनाक्रम ने कुछ मोड़ दिया और वह घटनाक्रम था कि एक व्यक्ति सलाह अल दिन सलाह अल दिन ने ग्यारह में सीरिया मिस्र में एक नए साम्राज्य की स्थापना की और क्रिश्चियन लोगों के विरुद्ध, इन ईसाई लोगों के विरुद्ध एक तरीके से थे धर्म युद्ध छोड़ने का ऐलान कर दिया। और इस धर्म युद्ध में सलाहुद्दीन विजयी हुआ, जेरूसलम पर वापस कब्जा किया और इसके कब्जे का जो जिक्र है वो आ, कुछ अभिलेखों में भी मिलता है। तो इस तरह हम देखते हैं कि जेरूसलम अब वापस मुस्लिम कब्जे में चला जाता है और इसका परिणाम कि ईसाई लोगों को पुनः अपने उस धार्मिक स्थल में जाने आने में दिक्कतें होती। लेकिन सलाहुद्दीन जो है, वो एक तरीके से उसने बड़ी सहिष्णुता का परिचय दिया, बड़ा दयापूर्ण व्यवहार किया ईसाइयों के साथ। और उसने इसके लिए एक तरीके से उनका जाना आना इस क्षेत्र में जारी रखा। ये एक तरीके से एक विपरीत व्यवहार था, लेकिन फिर भी सलाहुद्दीन ने इस व्यवहार को न्यायोचित मानते हुए इसका पालन किया। याद रहे, ईसाई लोगों ने जब यहाँ पर कब्जा किया था तो बहुत दुर्दयतापूर्ण व्यवहार किया था, बहुत लोगों की हत्याएँ की थी जो पूर्व में बताया गया है। निचोड़ क्या रहा है सबका कि जो जेरूसलम है वो पुनः मुस्लिम क्षेत्र के रूप में बदल गया। अब जेरूसलम की एक जनसंख्या के बारे में भी थोड़ा हम समझ लें। वह लगभग सौ वर्ष तक यहूदी शासन में भी रहा, बहुत काल तक वह इस्लाई, इस, इस्लामी शासन में रहा, बहुत काल तक वह क्षेत्र ईसाई शासन में रहा। तो इस क्षेत्र में इस तीनों धर्म के धर्मावलंबी यहाँ थे और अच्छी संख्या में थे। ग्यारह सौ नवासी, 1189 में तीसरा धर्म युद्ध हुआ। तनाव तो बना ही रहता था, लेकिन धर्म युद्ध का रूप तीसरी बार इस समय हुआ, लेकिन इस धर्म युद्ध से कुछ निष्कर्ष नहीं निकला वही स्टेल में, क्योंकि मिस्र के शासकों ने बारह सौ इक्यानवे में ईसाइयों को यहाँ से खदेड़ दिया और फिलिस्तीन से बाहर निकाल दिया। हालाँकि ईसाई तीर्थयात्रियों के लिए जेरूसलम में जो प्रवेश है उसकी स्वतंत्रता बनी रही, लेकिन धर्मयुद्ध वालों को फिलिस्तीन के जो पास के क्षेत्र में है वहाँ पर घुसने की पाबंदी लगा दी गई, उन्हें जाने आने से मना कर दिया गया।
फिलिस्तीनी समस्या क्या है? पैलेस्टीन जिसे अंग्रेजी में कहते हैं। हमने धर्म युद्ध जब पढ़ा तो उस समय मैंने जिक्र किया था बारंबार कि ये धर्म युद्ध जो बारहवीं शताब्दी, तेरहवीं शताब्दी में हुए, आज भी वह क्षेत्र जो है विश्व शांति की दृष्टि से बड़ा महत्वपूर्ण है। उसमें हमने पढ़ा था कि एक होली लैंड था और इस होली लैंड या पवित्र जमीन के लिए ईसाइयों ने अरबों से कई युद्ध किए, जिसमें तीन युद्ध का विशेष जिक्र हमने किया है और बाद में फिर और कई हुए। वस्तुतः ये जो होली लैंड है वह जेरूसलम है। जेरूसलम वही जगह जहां जीसस क्राइस्ट को फांसी दी गई थी।
उस समय हमने ये भी पढ़ा था कि किंगडम ऑफ़ जेरूसलम की स्थापना प्रथम युद्ध के बाद की गई थी। और इस तरह हम देखते हैं कि जेरूसलम की महत्ता जो है, वो एक तरीके से तीनों धर्मों में है। यहूदी के, यहूदियों के लिए क्यों है जेरूसलम? क्योंकि उनका जो सबसे पहला मंदिर है, सोलोमन टेंपल, वो यही स्थित है, जेरूसलम में बनवाया गया। और इनका ये सबसे महत्वपूर्ण तीर्थ स्थल है यहूदियों का। ईसाइयों के लिए तो आप समझ ही गए हैं, जहाँ उनके ईश्वर जीसस क्राइस्ट रहे और उन्हें फांसी की सजा दी गई। इस धर्म का जन्म ही यही हुआ और ईसा की मृत्यु भी यही हुई। तो इसलिए जेरूसलम ईसाइयों के लिए भी अत्यधिक पवित्र है। इस्लाम की जहाँ तक बात करें जेरूसलम के ताल्लुक में, तो ऐसा है कि मान्यता के अनुसार जेरूसलम में जो डोम ऑफ़ रॉक है, आपको मैंने स्थापत्य कला की बात करते हुए उस अध्याय में मैंने आपको बताया था कि डोम ऑफ़ रॉक जेरूसलम में बनाया गया। ये वही जगह है जहाँ से हजरत को गैब्रियल ने या जिब्रील ने स्वर्ग की यात्रा करवाई थी। इसलिए ये इस्लाम धर्म का भी एक बहुत प्रमुख स्थान है, बल्कि तीसरा प्रमुख स्थान कह दें, मक्का, मदीना के बाद जेरूसलम। तो ये तीनों धर्मों के मुख्य धार्मिक तीर्थ स्थल क्षेत्र भी एक ही हैं। थोड़ा सा टाइम लाइन की ओर भी देखें आप। टाइम लाइन क्या कहती है, इतिहास की ओर थोड़ा नजर डालें तो जेरूसलम पे आप देखेंगे कि किन किन का अधिकार रहा। बेबीलोन के शासकों ने पहले कब्जा किया, सबसे पहले जो मेसोपोटामिया के काल की बात कर रहा हूँ मैं, जिसका जिक्र मैंने रोमन एम्पायर को पढ़ाते समय और इस अध्याय में भी किया है। तो बेबीलोन के शासकों ने सबसे पहले कब्जा किया। बाद में रोमन साम्राज्य का यह हिस्सा बना जब ईसा मसीह थे, जो बाइजेंटाइन एम्पायर कहलाता है। और उसके बाद फिर तमाम सल्तनों, सल्तनत जितने सुल्तान जो हुए बहुत से उस काल में, उस क्षेत्र में, उनका इस पर लंबे समय तक बड़ा कब्जा रहा। बीच में थोड़े काल के लिए प्रथम धर्म युद्ध का जो मैंने जिक्र किया था, ईसाइयों ने इस पर कब्जा किया था, पर वो कुछ क्षणिक रहा, कुछ ज्यादा लंबा नहीं रहा। और फिर जो ओटोमन का अधिकार हुआ, ऑटोमन एम्पायर, पर अभी हमने विशेष नहीं पढ़ा है, पर आप इसे याद रखें कि उस क्षेत्र में बाद में ऑटोमन साम्राज्य स्थापित हुआ तो सीधे प्रथम विश्व युद्ध के बाद जेरूसलम मुक्त हुआ। ऑटोमन एम्पायर के काल से लेकर, यानी लगभग तेरहवीं शताब्दी से लेकर बीसवीं शताब्दी तक ये उनके अधिकार में रहा और प्रथम विश्व युद्ध जो 1917-18 में समाप्त होता है, उसके साथ जेरूसलम ओटोमन एम्पायर के कब्जे से मुक्त होता है और फिर 1948 में वहाँ एक नए राज्य की स्थापना एक बड़े तेज घटनाक्रम में कर दी जाती है, जिसका नाम इजराइल रखा जाता है, जिसका ज़िक्र मैंने अपने इस विवरण के प्रारंभ में ही कर दिया है। तो ये वही इजराइल है जिसकी स्थापना कब हुई? पुनः 1948 में हुई 1948।
एक और कारण था जो कि स्थितियाँ थोड़ी बदली, वो थी कि इस्लाम के सैनिकों की जो दिलचस्पी है वो एक तरीके से ख़त्म होने लगी और स्थितियाँ इन बदलती परिस्थितियों में लोगों के मन में धर्म के प्रति एक वैसा जोश नहीं रहा जैसा पूर्व में देखा जाता था। तो इस तरह हम देखते हैं कि किस प्रकार तीन धर्म युद्ध उस क्षेत्र के लिए लड़े गए जो ईसाइयों के लिए और मुस्लिमों दोनों के लिए बहुत महत्वपूर्ण थे और तीनों के परिणाम क्या रहे। और इस प्रकार हम देखते हैं कि इस क्षेत्र में ये तीनों धर्मावलंबियों की बहुलता एक मुद्दा थी और ग्यारह सौ इक्यानबे के बाद भी कई युद्ध हुए, पर वैसा जोश धर्म के नाम से नहीं देखा गया जो पूर्व में था। बदलती परिस्थितियों में धर्म और राजनीति को लेकर उसकी लोगों की प्राथमिकताएँ भी बदलने लगी थी। यूरोप ने अब अपना सारा ध्यान सांस्कृतिक और राजनीतिक विकास में लगा दिया, बजाय धार्मिक मामलों के। इस प्रकार हमने अभी तक इस अध्याय में इस्लाम की शुरुआत से लेकर इस्लाम के वर्चस्व तक की गाथा समझने की कोशिश की। इस्लाम धर्म की शुरुआत और उसका वर्चस्व और उसके बाद उसकी टकराहट दूसरों से।